नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Ranchi के मोरहाबादी में मुख्यमंत्री करेंगे रावण का संहार। शारदीय नवरात्र के साथ बुराई पर अच्छाई की जीत के प्रतीक के रूप में मनाए जाने वाले दशहरा में लंका दहन और रावण वध आकर्षण का केंद्र होता है। राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान के साथ साथ अरगोड़ा मैदान में भी रावण दहन कार्यक्रम काफ़ी लोकप्रिय है। बता दें, इन दोनों जगहों पर मुख्यमंत्री द्वारा रावण दहन किया जाता है। इस बार दोनों स्थानों पर रावण वध कार्यक्रम में रावण वध की विधि खास होगी। अभी तक परंपरागत तरीके से मुख्य अतिथि प्रतीक स्वरूप तीर चलाते थे और उसके बाद रावण दहन आयोजन समिति के सदस्य पुतले में आग लगाते थे। इस बार जहां मोराबादी मैदान में पंजाबी हिंदू समाज द्वारा आयोजित लंका दहन कार्यक्रम में मुख्यमंत्री रिमोट का बटन दबाकर अत्याचारी रावण के पुतले का वध करेंगे। वहीं श्री दुर्गा पूजा द्वारा आयोजित रावण दहन कार्यक्रम में आकर्षण का केंद्र मुख्यमंत्री द्वारा रिवॉल्वर के आकार वाले धनुष से दशानन का वध होना होगा। बता दें, श्री दुर्गा पूजा एवं रावण दहन समिति अरगोड़ा के अध्यक्ष पंकज साहू ने बताया है कि इस साल अरगोड़ा मैदान में 60 फीट का रावण, वहीं 55 फीट का कुंभकर्ण और मेघनाथ बनाया गया है। गढ़वा में निकली कलश यात्रा में एक लाख से अधिक श्रद्धालु शामिल। Jharkhand के गढ़वा जिले के श्री बंशीधर नगर में ऐतिहासिक कलश यात्रा निकली। इसमें एक लाख से अधिक श्रद्धालु शामिल हुए। इस ऐतिहासिक कलश यात्रा के साथ ही पाल्हे जतपुरा में आयोजित श्री लक्ष्मी नारायण महायज्ञ शुरू हो गया है। बता दें, कलश यात्रा में शामिल श्रद्धालुओं के यज्ञघोष से पूरा क्षेत्र गुंजायमान हो गया। गढ़वा जिले में निकली 10 किलोमीटर लंबी कलश यात्रा में घोड़े ऊँट भी शामिल हुए थे। गाजे बाजे के साथ निकली कलश यात्रा पर हेलीकॉप्टर से पुष्प वर्षा भी की गई। Jharkhand के निजी स्कूलों में पढ़ रहे बीपीएल बच्चों के लिए राशि का आवंटन। राज्य के निजी स्कूलों में पढ़ने वाले बीपीएल बच्चों की फीस के लिए जिलों को राशि आवंटित कर दी गई है। Jharkhand शिक्षा परियोजना द्वारा जिलों को छः पॉइंट सात नौ करोड़ रुपए आवंटित किए गए। राज्य के निजी स्कूलों में अठारह हज़ार सात सौ बासठ बीपीएल बच्चे पढ़ रहे हैं। इन बच्चों का नामांकन शिक्षा का अधिकार अधिनियम के प्रावधान के तहत हुआ है। बता दें, शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत निजी विद्यालयों में एंट्री क्लास में कुल सीट की पच्चीस फीसदी सीट पर बीपीएल बच्चों के नामांकन का प्रावधान है। इन बच्चों का शिक्षण शुल्क सरकार द्वारा दिया जाता है। शुल्क की साठ फीसदी राशि केंद्र सरकार और चालीस फीसदी राशि राज्य सरकार देती है। Jharkhand शिक्षा परियोजना द्वारा जिलों को जुलाई में राशि दी गई थी।
Jharkhand में 10 महीने में 2000 से ज़्यादा लोग हुए डेंगू से संक्रमित। Jharkhand में इस साल 10 महीने में 2000 से ज़्यादा लोग डेंगू से संक्रमित हुए हैं। इसके अलावा चिकनगुनिया और जापानी इंसेफेलाइटिस का भी खतरा बढ़ा है। इसको लेकर Jharkhand स्वास्थ्य विभाग के माथे पर चिंता की लकीर साफ दिख रही है। बता दें, राज्य में वेक्टर बोर्न डिजीज का खतरा लगातार बढ़ रहा है। पहले मलेरिया की वजह से बदनाम Jharkhand में डेंगू, चिकनगुनिया और जापानी इंसेफेलाइटिस भी स्वास्थ्य विभाग के लिए चिंता का कारण बनता जा रहा है। 2018-19 के बाद इस वर्ष राज्य में डेंगू एक बार फिर इस वर्ष बड़ी संख्या में लोगों को चपेट में लिया है। राज्य में 24 में से 22 जिलों में डेंगू के मामले मिल चुके हैं। स्वास्थ्य विभाग से मिली जानकारी के अनुसार इस वर्ष Jharkhand में इक्कीस सौ एक डेंगू के कन्फर्म मामले भी मिल चुके हैं। Jharkhand नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी की बढ़ सकती है मुश्किलें। Jharkhand के नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी की मुश्किलें बढ़ सकती है। आय से अधिक संपत्ति मामले में एसीबी ने जांच शुरू कर दी है। बाउरी के अलावा रघुवर सरकार के चार और मंत्रियों के खिलाफ जांच शुरू हो चुकी है। बता दें, आय से अधिक संपत्ति मामले में Jharkhand विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी की मुश्किलें बढ़ सकती है। हेमंत सोरेन कैबिनेट के फैसले के अनुसार एंटी करप्शन ब्यूरो ने बाउरी सहित राज्य की पूर्ववर्ती रघुवर दास सरकार के पांच मंत्रियों के खिलाफ जांच शुरू कर दी है। रघुवर दास के मंत्रिमंडल में बाउरी खेल एवं युवा मामलों के मंत्री थे। दुर्गा पूजा के कलश की जयंती असाध्य रोगों की है अचूक दवा। नवरात्र के पहले दिन कलश स्थापना के साथ कलश के नीचे बालू या मिट्टी में जौ डालने की परंपरा है। माँ दुर्गा की आराधना के नौ दिनों में इसे जो पौधा निकलता है उसे जयंती कहते हैं। इसे शिखा में बांधते हैं। बता दें, कुछ लोग कान पर रखते हैं, यह बेहद ही शुभ माना जाता है। बता दें, नवरात्र में विसर्जन के दिन जिस जयंती को लोग शिखा में बांधते हैं या कान पर रखते हैं उसके औषधीय गुण भी हैं। बता दें, यह औषधीय गुणों की खान है। यदि 10 से 15 दिन तक इसके कच्चे रस का सेवन किया जाए तो सेवन करने वाले को कैंसर नहीं होता। वहीं इससे लोगों की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। यहाँ तक कि यह रक्त शोधन ब्लड को फिल्टर भी करता है। इस संबंध में आयुर्वेद के दो डॉक्टर वैद्यों और पूजा का अनुष्ठान करने वाले पंडित से इस बारे में पूछा तो उन्होंने जयंती के चमत्कारी गुणों के बारे में बताया है। उड़ीसा के नए राज्यपाल रघुवर दास ने कुंवारी कन्या के पांव पखारे। शारदीय नवरात्र की महानवमी के दिन सोमवार को उड़ीसा के मनोनीत राज्यपाल एवं Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने जमशेदपुर के भालूबासा स्थित शीतला माता मंदिर में सपरिवार 121 कन्या का पूजन किया।
उन्होंने धर्मपत्नी रुक्मणी देवी एवं सुपुत्र ललित दास, पुत्रवधू पूर्णिमा ललित दास, दामाद व परिवार के अन्य सदस्यों के संग मंदिर प्रांगण में हवन करने के बाद मां दुर्गा की आरती कर शक्ति स्वरूपा कन्याओं का पूजन किया। रघुवर दास ने मां दुर्गा के नौ स्वरूपों की प्रतीक नौ कन्या के पांव पखारे, श्रृंगार कर चुनरी ओढ़ाई, घंटी बजाकर एवं आरती उतारकर पूरे विधि विधान से पूजा की, उनका आशीर्वाद भी लिया। Jharkhand में भीषण सड़क हादसा, एक की मौत, तीन घायल। चक्रधरपुर गोइलकेरा मुख्य मार्ग पर सोमवार सुबह भीषण सड़क हादसा हो गया। एक बस ने दो मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी और बस चालक मौके से बस लेकर फरार हो गया। इस सड़क हादसे में एक मोटरसाइकिल में सवार एक युवक की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि दूसरा युवक कोमा में चला गया। इसके अलावा मोटरसाइकिल पर सवार माता पिता और बेटा घायल हो गए। घटना चक्रधरपुर थाना क्षेत्र के चक्रधरपुर सोनुआ मुख्य सड़क मार्ग के बुढ़ी गोड़ा और जेना बेड़ा के बीच सुबह तकरीबन साढ़े दस बजे घटी है। बताया जा रहा है कि चाईबासा से गोइलकेरा के बीच चलने वाली बस सोनुआ से होते हुए चक्रधरपुर की ओर तेज रफ्तार में आ रही थी। मूर्ति विसर्जन की तैयारी में प्रशासन। Ranchi में दुर्गा पूजा को लेकर उल्लास है, वहीं मां दुर्गा की प्रतिमा विसर्जन को लेकर जिला प्रशासन की तैयारी पुख्ता है। दुर्गा बाड़ी मंदिर के साथ साथ बंगाली समुदाय के पूजा पंडालों की प्रतिमा का विसर्जन मंगलवार को किया जाएगा। बता दें, मूर्ति विसर्जन को लेकर जिला प्रशासन की तरफ से सारी तैयारियां कर ली गई है। मंगलवार को बंगाली समुदाय से जुड़े सभी पूजा पंडाल की मूर्तियां का विसर्जन किया जाएगा। वहीं कई पूजा समिति मंगलवार के बाद बुधवार को भी मूर्ति विसर्जन करेंगी। दुर्गाबाड़ी मंदिर के संचालक और बंगाली समुदाय से जुड़े श्रद्धालुओं ने कहा है कि पौराणिक परंपराओं के तहत दशमी के दिन मां के प्रतिमा का विसर्जन किया जाता है। इसी परंपरा को निभाते हुए दुर्गाबाड़ी अपनी मूर्ति का विसर्जन मंगलवार को करेगी। पुलिस कर्मियों की मदद से बरी हो गया गैंगस्टर अमन सिंह। धनबाद के बैंक मोड़ थाना में पदस्थापित रहे दो सिपाही की गवाही नहीं देने के कारण धमकी और रंगदारी मामले में आरोपी कोयलांचल का गैंगस्टर अमन सिंह, उत्तर प्रदेश का उसका सहयोगी अभिनव प्रताप सिंह, सुनील निषाद व रवि ठाकुर को साक्ष्य के अभाव में धनबाद की निचली अदालत ने बरी कर दिया है। इस मामले को गंभीरता से लेते हुए डीजीपी अजय कुमार सिंह ने प्रारंभिक जांच सीआईडी से कराई है। जांच में यह बात सामने आई है कि मामले के शिकायतकर्ता एसआई इंद्रजीत कुमार राणा ने 30 जनवरी 2021 को बैंक मोड़ थाना में उक्त लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की थी। इसमें गवाह के रूप में धनबाद जिला बल के सिपाही दीपक कुमार सिंह व सिपाही इरफान अहमद को गवाह बनाया गया था। हालांकि इस मामले में सिर्फ एसआई इंद्रजीत कुमार राणा ने कोर्ट में गवाही दी थी। केस के अनुसंधानकर्ता अजय कुमार ने भी गवाही नहीं दी। इसके अलावा दोनों सिपाही भी गवाही के लिए कोर्ट में हाजिर नहीं हुए।
साहेबगंज में सिक्योरिटी गार्ड की हत्या। साहेबगंज जिले के राजमहल थाना क्षेत्र अंतर्गत पीपरजोरिया में धारदार हथियार से 35 वर्षीय प्रदीप पाना की हत्या मामले में थाना पुलिस ने हत्या आरोपी बोना पाना को गिरफ्तार कर लिया है। सोमवार की शाम राजमहल एसडीपीओ कार्यालय में पुलिस कप्तान नौशाद आलम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा है कि हत्या मामले में आवेदन करने वाली मीना मिंज के बयान पर भादवीय की धारा दो सौ सतहत्तर बाई तेईस के तहत प्राथमिकी दर्ज करते हुए बोना पाना को गिरफ्तार किया गया है। एसपी ने कहा है कि रात में दोनों ही चचेरे भाई साथ में सोए थे। धारदार हथियार से हमले कर हत्या करने के बाद भाग रहा था, तभी पुलिस ने अभियुक्त को गिरफ्तार कर लिया है। बोकारो में रावण दहन कार्यक्रम रद्द। बोकारो में पंद्रह वर्ष बाद होने वाला रावण दहन कार्यक्रम रद्द हो गया है। बोकारो स्टील और जिला प्रशासन ने इसकी अनुमति देने से इनकार कर दिया है। बोकारो के सेक्टर पाँच स्थित पुस्तकालय मैदान में भारतीय संस्कृति बिहार की तरफ से रावण दहन कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। बोकारो स्टील ने अनुमति देने से मना कर दिया। इसके बाद जिला प्रशासन ने भी रावण दहन कार्यक्रम का परमिशन नहीं दिया। बोकारो स्टील और जिला प्रशासन की अनुमति नहीं मिलने के कारण इस कार्यक्रम को रद्द कर देना पड़ा। रावण दहन कार्यक्रम की तैयारी एक महीने से चल रही थी। बता दें, बोकारो स्टील और जिला प्रशासन दोनों को कमेटी ने इसकी जानकारी दे दी थी, लेकिन अंतिम समय में बोकारो स्टील और जिला प्रशासन दोनों ने अनुमति देने से इनकार कर दिया है। जमशेदपुर बाड़ाबांकी डैम में डूबने से दो छात्रों की मौत। जमशेदपुर के एमजीएम थाना अंतर्गत बाड़ाबांकी डैम में डूबने से दो छात्रों की मौत हो गई, जबकि तीसरा छात्र बच गया है। घटना रविवार देर शाम की है। मृतकों का नाम राइन क्रूज टोपो चौदह वर्षीय और रोबिन साइमन जॉन सोलह वर्षीय है। बताया जाता है कि दोनों छात्र बिरसा नगर के रहने वाले थे। इधर पुलिस ने दोनों छात्रों के शव को पोस्टमार्टम के लिए एमजीएम मेडिकल कॉलेज भिजवा दिया है। घटना के संबंध में रोबिन के पिता रतन जॉन ने बताया है कि रविवार की शाम को रोबिन, राइन और निशांत तीनों एक साथ फुटबॉल खेलने के बाद कहकर घर से निकले थे। Jharkhand मौसम। राजधानी समेत Jharkhand में महानवमी के दिन मौसम बदल सकता है। राजधानी में इस दिन दोपहर बाद आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। मंगलवार को बादल छाए रहेंगे और कहीं-कहीं हल्की बारिश भी हो सकती है। इससे महानवमी की रात और महादशमी के दिन श्रद्धालुओं को रावण दहन देखने में परेशानी हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में बने गहरे अति दबाव के और व्यापक होने के कारण यह बदलाव आया है। सोमवार के बाद 25 को भी हल्के बादल छाए रह सकते हैं, जबकि अरब सागर में आए तेज चक्रवाती तूफान का यहाँ कोई असर नहीं पड़ेगा।
पलामू में दो आदिवासी युवती से दुष्कर्म का प्रयास। हुसैनाबाद थाना क्षेत्र के सुदूरवर्ती गांव में पूजा कर लौट रही दो आदिवासी युवती से दुष्कर्म के प्रयास का मामला सामने आया है। पीड़ित युवतियों ने हुसैनाबाद महिला थाना में तीन लड़कों के खिलाफ लिखित शिकायत की है। मामले को गंभीरता से लेते हुए महिला एवं बाल विकास थाना प्रभारी सुरबाला भृंगराज ने दल बल के साथ आरोपी शैलेंद्र कुमार यादव, रंजन यादव एवं जितेंद्र यादव गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। मिली जानकारी के अनुसार बीते 18 अक्टूबर को दोनों युवतियां नवरात्र में गांव से कुछ दूर पर स्थित देवी मां के मंदिर से पूजा कर लौट रही थी। धन्यवाद।